Well, Tara Sutaria, Disha Patani, Arjun Kapoor and John Abraham starrer Ek Villain Returns का अब सामने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आ रहा है। क्या ये मूवी फ्लॉप जाएगी, क्या ये मूवी हिट जाएगी? आफ्टर अ डिसेंट ओपनिंग अभी फिलहाल क्या कुछ कलेक्शन है, किस तरीके से कलेक्शन अप जा रहा है, डाउन जा रहा है, क्या बॉलीवुड में अब इस साल और कोई बड़ी हिट मूवी नहीं होगी जो टक्कर दे पाएगी the Kashmir files and Bhool Bhulaiyaa 2 को? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। वेल, इस साल बॉलीवुड के लिए कुछ खास नहीं रहा है। पोस्ट पैंडमिक जो Movies रिलीज होना शुरू हुए उसमें सिर्फ तीन ही Movies ने अच्छा खासा बिजनेस किया है। सबसे ज़्यादा हिट रही है भूल भुलैया 2, जिसमें कार्तिक आर्यन हमें लीड में दिखाई दिए। कश्मीर फाइल्स को भी काफ़ी ज़्यादा जो है प्रॉफिट मिला है, काफ़ी बढ़िया इस मूवी ने काम करा है, लोगों के इमोशनल क्वेश्चन को टच किया है। उसके बाद गंगूबाई काठियावाड़, आलिया भट्ट की मूवी की बात करें तो उस मूवी ने भी एक डिसेंट बिजनेस किया है। अपार्ट फ्रॉम दैट काफ़ी बड़ी बड़ी Movies आई और बड़ी बड़ी Movies गई। और अभी इस साल क्या कोई और बड़ी मूवी बन पाएगी, क्या कार्तिक आर्यन के भूल भुलैया 2 को टक्कर दे पाएगी, ये तो हमें आने वाला वक्त ही पता चलेगा। लेकिन फिलहाल आपको बता देते हैं कि Ek Villain Returns काफ़ी डिसेंट ओपनिंग के साथ शुरू हुई थी और अब आपको फ़िलहाल बता दें इस मूवी ने अब तक अच्छा खासा बिजनेस किया है। नॉट बैड ओपनिंग जो इनकी हुई थी विद सेवन ओपनिंग वीकेंड का जो था it was 7.5 crore, which is not at all bad. फिलहाल आठ दिनों के अंदर अप्रॉक्सीमेटली 33 करोड़ की कमाई जो है इस मूवी ने कर ली है। और संडे तक अच्छी खासी अर्निंग हुई, लेकिन जैसे ही मंडे आया डाउनवर्ड ट्रेंड शुरू हो गया फॉर द मूवी और धीरे धीरे जो है लोगों ने इस मूवी को जाना कम किया। और अभी जो लेटेस्ट अर्निंग रही है uh, कल के दिन की अगर हम बात करें तो 1.50 करोड़ की कमाई हुई है, जिसके चलते टोटल 33 करोड़ अप्रॉक्सीमेटली हुई है। और आने वाले कुछ ही दिनों में 45 टू 50 करोड़ तक की कमाई जो है इस मूवी की होते हुए हमें दिखाई देने वाली है। और ऑफ कोर्स अगला weekend it's a big weekend, लेकिन ऑफ कोर्स लॉन्ग वीकेंड के साथ साथ Lal Singh Chaddha और uh, Rakshabandhan भी रिलीज़ हो रही है, उस वजह से इस मूवी को डेफिनेटली थोड़ा बहुत धक्का ज़रूर पहुंच सकता है। uh, आपको क्या है लगता है ये मूवी क्या सरपास कर पाएगी ऐसे फेस को जहां पे Lal Singh Chaddha और Rakshabandhan जैसे Movies आ रही है? What's your take, let me know in the comments. क्या आपने Ek Villain Returns देखा है, क्या आपको ये मूवी अच्छी लगी है या नहीं? Let me know in the comments. But yes, अगर आने वाले टाइम में अभी जो 33 करोड़ की कमाई है, अगर 40 और 45 के बीच अगर ये कमाई गई तो एक बात तो पक्की है कि ये मूवी एटलीस्ट फ्लॉप नहीं होगी, डिसेंट बिजनेस करने वाली होगी। क्या कुछ कहना है आपको इसके ऊपर? Let me know in the comments. I see you soon.